आज हमारे साथ बौत्धरम के जानकार सुधीर राज सिंग जी है और आज हम उन्चे जानेंगे कि दिवाली या दिपावली और बुद्ध में क्या संबंद है सुधीर राज सिंग जी बताइए हमें दिपावली दियावली दिवाली दीपदान उत्सब दीपदान उत्सब दीपपकास या हम अगर पूरी तरह से पाली में जाएं तो इसको कहेंगे धम दीपपकास उत्सब ये हिंदी में हो जाता है संस्क्रिप में हो जाता है धरम दीप प्रकास उत्सब पाली में बोलेंगे इसको धम दीप प्रकास उत्सब इसका सम्मद बहुत गहरा है ये जो उत्सब है कुछ जादा पुराना नहीं है बुद्ध के समय से पहले का नहीं है क्योंकि बुद्ध आये तो धम आया धम आये तो धम का प्रिकास हुआ उसका दीदीब जिला और उत्समनना शुरू हुआ जब सिधार्त गौतम बुद्ध ने ज्यान प्राप्त किया तो उनके पिताजी ने मैसेज भिजवाया उनको खबर भिजवायी कि वो पधारें गाउं आने अब उनको गाउं आना है कुछ साल बाद वो सम्यक संबुद्ध होने के बाद कुछ साल बाद वो जाते हैं गाउं अब उनको गाउं जाना है तो आप ये देखिए कि वहाँ दीपक कौन सा चलने वाला है ऐसा कौन सा दीपक है जो रोशन देने वाला है थोड़ा भी आप विचार करेंगे तो क्या वहाँ अंधियरा है गाउं में या जो उनका जहां वो निवास करते हैं सारी लोग उनके पतार चलते हैं क्या वहाँ अंधियरा है क्या वहाँ एक ही दिन के दीपक जलाने से सारा अंधियरा सारा अंधियरा दुदूर हो जाएगा फिर कभी दीपक की आवशक्ता नहीं पड़ेगी क्या वो इतने अंजान है कि दीपक जलाके प्रकास करेंगे तो थोड़ा सा आप ध्यान देंगे और समझेंगे कि बुद्ध ने कौन सा दीपक जलाया कौन सा प्रकास दिया क्योंकि भोजन का दान जिसको हम बोलते हैं पिंडपात भोजन का दान या वस्तर का दान या धन दानने का दान या अभे दान यानि किसी का भे हटा दनने का दान और भी बहुत सारे दान है मगर इन सारे दानों में, जो सबसे बड़ा दान, भगवान ने समयक्सम बुद्ध ने बताया वो है धब दान जिसको आप धब का दान देते हैं, धम दान देते हैं, उसको फिर किसी दान की आवशकतर नहीं होती, उसके पास सारी चीज़ें आजाती है और वो संपूर्ण हो जाता है तो ऐसा प्रकास उत सब क्योंकि अगर वहाँ धम होता आप थोड़ा भी ध्यान दीजिए कि अगर कपिल वस्तू के अंदर उनके पिता के पास या उनके जो भाई थे या जो उनके गाउवाले थे या जो उनके कभीले वाले थे या उनके समुदाय के लोग थे या जो शाक्यवंस के लोग थे अगर उनके पास धम होता पहले से अगर वो धम को जानते धम का प्रकास होता तो सिधार्द गौतम बुद को धम को ढूणने के लिए जाना ही क्यों पड़ता इसका मतलब वहाँ अंधेरा है और अंधेरा सब जीगे है उत प्रिकास लेके घूम रहे हैं प्रिकास सब को देते आ रहे हैं तो अब नंबर कपिल वस्तू का है जहां उन्हें जाना है तो समय देखिए कौन सा आरंब होता है पवर्णा स्टार्ट हो चुकी है पवर्णा आरंब हो चुकी है अब पवर्णा क्या है यह जो उत्सवों की जो सरीज है जो उत्सवों की स्रंखला है यह जो आरंब होती है यह होती है असारी पूर्ण मासे असार की पूर्ण मासी से असाड की पूरण मासी में जब पहली वार सारे भिक्चू, सारे टीचर, सारे प्रॉफिसर अपने अपने बिहारों में आते हैं या जो बिहार उन्हें चुना हैं वहाँ आते हैं तो वहाँ वो अपना अध्धिन करते हैं, सुएध्धिन करते हैं, औरों को भी सिकाते हैं, क्योंकि बिहार में कोई ऐसा तो है नहीं कि बिख्चु आए और वहाँ आके खाना खाके और पढ़ गे और कुछ काहा काम नहीं करेंगे। छालंदार, राजगीर, मगद, कबिल बस्तू का जो सारा एरिया है, वो तर्हाई वळ एरिया है, वहाँ पानी भांचादा हाता है, बारज जाधा होती है, मगर आज के समय में ऐसा नहीं है, आज के समय में तो भिक्टू अपडेट है, मुबाईल से, लैप्टॉप से, हवाई जहाज से कारों से, स्रलक से घर से, पक्के-पके बिहारों से और अच्छे-अच्छे उपासक भी है जो सारी सुभधाय उत्पन कराते हैं उस समय की बाच लिए है तो उस समय असारी पूर्णमा से आरंभ होते होते सावन पूर्णमा आती है सावन पूर्णमा में रखा सुत्तं तिप्सो आता है, जहां सुत्तों को बादने काम आरंभ होता है, उसके बाद फिर भद्र आता है, भद्र पूर्णमा आती है और भद्र पूर्णमा के बाद में क्योंकि आपने देखा साधना का समय आता है जिसको साध बोग गोलते हैं और उसके बाद में अब पवर्णा का समय आ गया और पवर्णा के समय आते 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 जो अस्विन पुर्णमा सी है उसको खतम हो गया तीन महिने का मनीमम होता है और कार्टिक जो पुर्णमा है एक महि विक्षू है जो टीचर है उनके अपने संसाधन लेके और वहां से सिक्षा पूरी करके और पर्मिशन लेकर जात लेकर बड़े भिक्ष की और वहां से निकलना होता है पूरे पड़ाने के लिए तो चार महिने का कम्प्लीट कोर्स है जिसमें उत्सभी उत्सभ होते हैं और पूरी मुमेंट होती है पूरी प्रिक्रिया होती है पूरे सारे समय वहां हल चल होती है तो भगवान ने गौतम बुद्ध ने आने का उनको कहा और आने की खबर हो गई कि वो आ रहे हैं कव आ रहे हैं अमावस्या को आ रहे हैं तो आप देखिए कि अमावस्या से दो दिन पहले कौन सी मवस्या को आ रहे हैं कार्टिक मवस्या को यानि कि पवर्णा भी है पवर्णा के लगभर पंदे दिन हो जाएंगे और पवर्णा भी है और वो आ भी रहे हैं तो आने से पूरे-पूरे कपिल वस्तु के छेत में बड़ा उल्लास का महौल है तैयारियां चल रही है क्या तैयारी चल रही है धन धान्य तेडस पे यानि उससे दो दिन पहले क्या पड़ता है तेडस मतलब तेर मादिन जबकि चंद्रमाल लगातार छोटा होता जा रहा है और अधेरा होता जा रहा है मगर वहाँ देरा नहीं हो रहा है वहाँ तो पूरा जोस है तो वहाँ धन दानने देखा जा रहा है क्योंकि इतने सारे भिक्कु आने वाले हैं भगवान आने वाले हैं तो खाने की वेफस्ता भी करनी है और सब कुछ होना चाहिए क्योंकि भगवान आके वहाँ पर धम सिखाएंगे धम सीखेंगे तो उस समय disturbance नहीं होनी चाहिए तो धन-धान्य एकटक करने हैं तो धन-धान्य का तेड़स है अब धन-धान्य जो सब्द बना हुआ है धन पहले नहीं था पहले के समय में धन-धान्य वर्ड नहीं है धन-धान्य पाली के बाद में सब्द आया धन्य वर्ड है और धन्य बोलते है चावल को, भंडार को, गेहूं को इसको धन्य बोलते हैं जो grains आते हैं उनको धन्य बोलते हैं तो धन्य बाद भी इससे बना है अब 14 जो है वो आप ये समझेए कि कल सुबह भगवन आने वाले हैं चल चुके हैं खबर आ रही है उनकी और यहां रारात हो रही है तो रात वो कोई नहीं सो रहा है 14 को सुबह ही सारे लोग उठ जाते हैं उस छेतर में जहां ये नैपाल, जहां ये बंगाल, जहां ये बिहार, जहां ये उडिशा का जो छेतर है वहां का ये फेस्टिबल है और वहां इसको काली 14 भी बोलते हैं और काली के नाम से पूछते भी हैं क्योंकि बलैक नाइट है 14 की जो रात है वो बलैक है काली है तो सुबह ही उड़ जाते हैं सब लोग नास्ता करते हैं नएने कपले अपने त्यार करते हैं साफ सफाई करते हैं पूरा घर आगन ठीक करते हैं कहीं लिपाई पताई होनी है मिट्टी से तो वो करते हैं कोई रंगोली बनाता है कोई डिजन बनाता है औल्ला से वातरवन है बच्चों में सब तरह से चल रहा है और खाना खाते हैं खाना भी बड़ा expensive है क्योंकि फसल का जो पहला चावल आया है फसल आ चूटी ये चावल की तो फसल का जो पहला चावल आया है उसको चेक करते हैं खा कर देखने एक दिन पहले कि यह कैसा है किसा नहीं, इसका स्वाद कैसा है क्योंकि विक्कों को खलाना है। तो परंपरा और विक्सित हुए कि चाफल जो पहला पहला आएगा, फसल पक Windows की उसको तीन पहला चाफल बनाते हैं। और पहला चावल बनाने के लिए उसमें सुगंदित जो शेह देवुड़ डालते हैं, जो गुड़ की जगरी होती है, उसको डालते हैं, ओइल डालते हैं, एक अच्छा फूड, बड़िया फूड बनाते हैं और खाते हैं, ये सारा का सारा काम चल रहा है और जो कुल देवी, यानि कुल माता, यानि जो परंपरा रही है, शाक्यवंस की, और परंपरा रही है भारत के पराने लोगों की, कि कुल माता, यानि जो पूरे परिवार की माता होती है, उसके आदेश किमना काम नहीं होता है, इसलिए उसकी इस्तुति की जाती है, उसे परंशन दी जाती है, लेके बताइं, यह क्या काम कंदा है, क्या नहीं है। अमानेंट धम्म का प्रकास देने वाले हैं। जवाब हैं, बहुत सारी बात हैं। तो उस दिन इतना उल्लास, क्योंकि खाना तो सामई के खटा हो चुका है, खाना बढ़ता है, उल्लास बढ़ता है, खुसियां बढ़ती हैं, और उस दिन मिलना मिलाना यह चलता रहता है। और भगवान अगले दिन से, यानि कि जिसको हम धम, दीप, उस सब बोल बोल रहे हैं, या पकास उस सब बोल रहे हैं, या दिवाली या दीपावली बोल रहे हैं, उसके अगले दिन गौतम धम धम देते हैं। तो इसको गौतम धम के नाम से भी जानते हैं। गौतम धंदिवसो और इसको गौधूं भी बोलते हैं। गौधूं माने होता है गैहूं, पुराने समय होता है क्योंकि गैहूं जम रहा है खेतों में और उखके थोड़ा सा बहार आ चुका है, तो गैहूं को देखे खुष होते हैं तो दो नाम इसके पड़े हैं। मेर नाम इसका गौतम धम दिपसो है क्योंकि धम देना उन्होंने आरम कर दिया है अब वो धम दे रहे हैं और धम देते देते एक दिन पूरा बीच जाता है और अगरले दिन तक उन सब का भै दूर होना शुरू हो जाता है यानि भै दसी इसको बोलते हैं भै दसी दिपसो यानि भै दूर दूर हो गया बात में कुछ लोगों ने इसको भै दूर भी कहा दूर माने दो होता है और भै दूर माने भाई होता है तो सवाल ये है कि भैन दूर भी होना चाहिए क्योंकि बहन भाई में तो कोई अंतर है नहीं भाईया दूज तो है मगर बहन दूज नहीं है इसलिए परंपरा बताती है कि भगवान के समय में भाई और बहनों का बरावर का हिस्सेदारी और बरावर की मानता है समता चल रही है तो इसका जो असली नाम है वो है भै दसी दिबसो यानि कि भै को दूर कर दिया धम दिया और धम से प्रकास ऐसा हुआ कि अंदर का सारा भै और अधियार चला गया अब प्रैक्टिस सुरू हो रही है भगवान ने आसन जमा लिया भगवान देशना कर रहे हैं बता रहे हैं धम के बारे में और धम को सिखा रहे हैं प्रैक्टिस करा रहे हैं तो माताओं में और बहनों में बड़ा उल्लास है और वो प्रैक्टिस करे जा रहे हैं करे जा रहे हैं तो उनको बताते हैं कि उपुसत करना है 24-24 गंटे, 36-36 गंटे लगातार वो साधना कर रही है विपस्ना कर रही है क्योंकि उनको भेह का दर्सन हो रहा है कैसे भेह जा रहा है कैसे अंधेरा जा रहा है तो उनको भोजन देने के लिए बीच पीच में अर्थ दिये जा रहे हैं कैसे अर्थ दिये जा रहे हैं खीर खाई भगवान ने तो खीर दी जा रही है खीर बन रही है उसको खरना बोलते हैं खरना बन रहा है और उनके लिए जो पहला चावाल आया है दूद आया है जगरी आई है और जो शेहद आया है तिल आया है उसका भोजन दिया जा रहा है तो भोजन उनको दिये जा रहा है बीच में ताकि वो विपशना के बीच में अर्ध दिया जाता है और थोड़ा उनको sunlight में दी जाती है ताकि लगातार बैठे बैठे उनका सरी खराब ना हो sunlight में देती रहे हैं ये लगातार लगातार पॉसे चलाए और भगवान धम पे धम सिकाए जा रहे हैं सब लोग बड़े ध्यान से धम सीख रहे हैं पहली बार मिला है ऐसान मोल रत्म भगवान आये हैं उनके गाओं के हैं उनके गबीले के हैं तो उल्लास बहुत ज़्यादा है इस उल्लास की वैसे अब छटा दिन आने वाला है धम सिकाते हुए और छटे दिन में साधना में सबसे ज़्यादा मुश्किल आती है क्यों आती है मुश्किल आती है क्योंकि छटे दिन में जब साधना में लगातार प्रिबल प्रेक्टिस करता है तो साधना का इस्टेगनियेशन आ जाता है साधना में एक ऐसा ग्राफ आता है समानता का कि लगता है कि हम साधना में प्रगती नहीं कर रहे हैं साधना में प्रगति नहीं हो रही है और जो बताया जा रहा है उसका कोई रिजल्ट नहीं आने वाला है तो बड़ा संसे होता है, मन में बड़ा भै होता है तो जादा भखवान कहते हैं, साधना करने के जो टीचर है वो जादा कहते हैं कि इस पे इस्टेबल रही है, थोड़ा ध्यान कीजिए बस छटा दिन मुस्किल है, पांच में से लेकर छटा दिन मुस्किल है उसके बाद तो फिर बड़ा आसान है तो ऐसा देखा गया, यह प्राचीन समय से चला रहा है तो उसको छट बोला गया कि छटी जिसने पार कर ली इसलिए इसका मौहावला बना छटी का दूद कहते हैं छटी को जो दूद पलाते हैं वहाँ पे वो छटी का दूद याद आ जाए व्यपस्ना में जो लोग करके आते हैं उनका रेकोर्ड है वो पांच में दिन छटे दिन कोशिश करते हैं निकल जाएं भाग जाएं क्योंकि पांच छटी दिन होगे बड़े उसके साथ आते हैं कि हमें कुछ मिलेगा हमें कुछ प्राप्त होगा और वहाँ तो व्यपस्ना करने में कुछ प्राप्त हो नहीं रहा करे जा रहे हैं तो थोड़ा सा मन उदास हो जाता है तो छटी के दूद का मुहावरा तबी से बना कि 6 दिन हो गए हैं और दूद पिया अब दूद पिने का मन भी है या नहीं है दूद याद आता है पियें ना पियें ऐसे करके उल्लास में बात बनती है तो साधना चल लगातार भगवान धम को सिखा रहे हैं अब इस खुसी में आपने इसको दीब दान उस सब बोलें या प्रकास उस सब बोलें या धम उस सब बोलें क्योंकि सबसे बड़ा दान हो रहा है और एक ऐसा दीब दान का दे रहे है भगवान जिसका प्रकास सदा रहेगा उस गाउं से कभी जाएगा नहीं उस लोगों की दिल से कभी जाएगा नहीं और इस मायने में उनको धम दिया जा रहा है और इसलिए लोग दीपावली मनाते हैं उसकी याद में अब साधना करना तो भूल गए साधना तो कोई करता नहीं साधना की जगे और कुछ करने लगे तो प्रकास आये कहां से एक रात का दिया या मुंबती जलाके या घर के आगे लैड जलाके क्या मन सुद्ध होता है ये अपने आप में एक अलग सी बात है बचार नहीं है मगर असोक के समय आते आते जब असोक को ऐसा पता चला और जो स्रीलंका की अंदर जो बुद्ध साहित है जब वहाँ पता चला के दीबदान उतसब मनाय जाता है तो उसकी व्याक्षा होने लगी कैसा मनाय जाता है तो असोक ने उस दीबदान उतसब की याद में 84 हजार पत्थर की कितावें इस्तूप, चैते, पुस्तकाले, भैसज्ये गरू के जो अस्ताल थे जानवरों के स्टाल थे वो, प्यावो, और रास्ते के मील के पत्थर, सूचना के पत्थर, सडके यह सारी चीज़ें लगबग 84 हजार के करीमें उन सुत्तों के हिसाब से बनवाई और उनका एक ही दिन के अंदर उदगोस किया कि आज से यह चीज़ें मानी जाती हैं, कि यह बनी है उस उदगोशना की खुसी में, जो वो गोशना होई और जो वो प्रिकास हुआ उनके जो 84 हजार इस्तूप चैते बगर बगरा थे उस खुसी में 84 हजार दिये भी जलाएगे आज भी राइस्तान के एक जो राजभवन है उसके अंदर 84 हजार दिये जलाएजाते हैं और साउथ के मंदरों की जो सूचना है वहाँ भी दिये जलाएजाते हैं और सबसे कमाल की बात है कि जहां थेरावादा परंपरा है थेरावादा इस्तिरवादा मतलब जहां भगवान बुद्ध की जो परंपरा एक्जेक्ट जो चली आ रहे है जिसमें चेंज नहीं किये समय के साब से और जिसको लोग शुद मानते हैं कि ये वही परंपरा है जो भगवान बुद्ध की है जो सिलंका में है, जो मैनमार में है, जो आके भारत के अंदर है, कहते हैं आउस्टेलिया की तटो के अंदर भी है, कुछ कंट्री है, नेपाल के अंदर है, वहाँ आज भी दीप जला के इसका परिचलित करके खुशिया मनाई जाती है, उजाला करके खुशिया मनाई जाती है और उस उजाले की वैसे उस परंपरा की वैसे बाद में और भी बहुत सारे मतों की परंपरा है इसमें जुड़ गई क्योंकि अच्छा उत्साव होता है और ये इस पूरे एशिया का सबसे बड़ा उत्साव होता है सबसे बड़ा उसलिए होता है क्योंकि इसमें अंधेरा होता है प्रिकास चारवतर होता है और अब आपने इसको कैसे मनाना है क्योंकि एक मानेता ये है कि इसको मनाये या ना मनाये आज के परिपेक्ष में बहुत सारे लोग इसके संसे में रहते हैं तो आप देखिए कि इससे आपके घर में कुछ लाब है या नहीं, आपके बिजनिस में फाइदा है या नहीं, आपको कुछ पैसा मिलता है या नहीं, अगर आपका पैसा जाता है, अगर आपको इसमें लाब नहीं मिल रहा है, अगर आपका नुकसान हो रहा है, अगर आपके है हमारा ब्यापा चला है बिनी चला है तो इसको जोड सोड से मनाईए क्योंकि ये खुशी का उत्सव होता है प्रकास का उत्सव होता है धन्यवाद